नमस्कार, मैं रश्मि मिश्रा आप सबका स्वागत करती हूँ SAHITya Jyoti में। आज के इस वीडियो में हम लोग सोहनलाल द्विवेदी जी द्वारा रचित जागरण गीत नामक कविता को पढ़ेंगे। इस पाठ की व्याख्या को समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सर्वप्रथम आगे की चार पंक्तियां। अब न गहरी नींद में तुम सो सकोगे, गीत गाकर मैं जगाने आ रहा हूँ। अतल अस्ताचल तुम्हें जाने न दूंगा, अरुण उदयाचल सजाने आ रहा हूँ। तो ये कविता सोहनलाल द्विवेदी जी द्वारा लिखी गई है और इस कविता में उन्होंने मुख्य रूप से लोगों को जगाने का प्रयास किया है। आइए इसके संदर्भ को देखते हैं। तो संदर्भ मैंने पहले ही बता दिया आप लोगों को कि प्रस्तुत पंक्तियां जागरण गीत कविता से उद्धृत है। इसके कवि श्री सोहनलाल द्विवेदी जी हैं। और यदि हम इसके प्रसंग की बात करें तो देखिए इस कविता में कवि ने मुख्य रूप से लोगों को जगाने का प्रयास किया है। कवि ने लोगों में साहस, कर्म और आशावादी जैसी जो भावनाएं हैं उसको विकसित करने का प्रयास अपनी कविता के माध्यम से किया है। आइए हम इन पंक्तियों के अर्थ को समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले कुछ शब्दार्थ देख लेते हैं। जैसे अब न गहरी नींद में तुम सो सकोगे, गीत गाकर मैं जगाने आ रहा हूँ। अतल, अतल यानी गहरा, अतल शब्द का अर्थ होता है गहरा। अस्ताचल, अस्ताचल कहते हैं पश्चिम दिशा को, ठीक है, पश्चिम दिशा जहां पर सूर्य अस्त होता है। और अरुण शब्द का अर्थ होता है आपका लाल, अरुण यानी लाल, और उदयाचल यानी पूर्व दिशा जहां पर सूर्य उदित होता है, ठीक है। तो आइए अब हम इसकी व्याख्या को देखते हैं। तो कवि पहली दो पंक्तियों में, पहली जो दो पंक्तियां हैं हमारी कि अब न गहरी नींद में तुम सो सकोगे, गीत गाकर मैं जगाने आ रहा हूँ। इसमें कवि जो है अपनी कविता के माध्यम से भारतवासियों को संबोधित करते हैं और उन्हें प्रेरणा दे रहे हैं एवं अचेतन, अजागरूकता की स्थिति में जो लोग पहुंच चुके हैं उन्हें अपनी कविता के माध्यम से जगाने का प्रयास कर रहे हैं। वे लोगों से कहते हैं कि अब मैं अपनी कविता के द्वारा तुम्हें नींद और आलस को, तुम्हारी जो नींद और आलस तुम्हारे भीतर समा गई है उसे मैं भगा दूंगा और तुम्हारे भीतर नवीन चेतना का संचार कर दूंगा। फिर कहते हैं आगे की दो पंक्तियों में कि अतल अस्ताचल तुम्हें जाने न दूंगा, अरुण उदयाचल सजाने आ रहा हूं। तो कह रहे हैं कि जिस अचेतनता के कारण तुम सदैव विफल होते रहे हो और मैं अब तुम्हें उस अस्ताचल में, उस अस्ताचल की ओर यानी कि पश्चिम दिशा की ओर जहाँ की सूर्य अस्त हो जाता है वहां तुम्हें मैं जाने नहीं दूंगा, उस गर्त में मैं तुम्हें गिरने नहीं दूंगा, बल्कि मैं तुम्हारे जीवन में नवीन सूर्योदय की जागृति करूंगा एवं जागृति लेकर आऊंगा। तो हम लोग समझते हैं फिर से इन चार पंक्तियों को। इसमें कवि कह रहे हैं कि अब न गहरी नींद में मैं में तुम सो सकोगे, गीत गाकर मैं जगाने आ रहा हूँ। अतल अस्ताचल तुम्हें जाने न दूंगा, अरुण उदयाचल सजाने आ रहा हूँ। तो कवि अचेतनता की स्थिति में पहुंच चुके लोगों को जगाने का प्रयास कर रहे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि तुम्हारे भीतर जो आलस्य अकर्मण्यता की नींद आ चुकी है, जिसमें तुम सो चुके हो, उसे अब तुम और सो नहीं सकोगे। मैं तुम्हें जगाने आ रहा हूँ और अपनी इसी अकर्मण्यता के कारण, इसी आलस्य के कारण तुम जो अस्ताचल में गिर गए हो, वहां मैं तुम्हें अब और जाने नहीं दूंगा, तुम्हारे भीतर नवीन चेतना का संचार करूंगा। आइए आगे की पंक्तियों को देखते हैं। कल्पना में आज तक उड़ते रहे तुम, साधना से सिहर कर मुड़ते रहे तुम। अब तुम्हें आकाश में उड़ने न दूंगा, आज धरती पर बसाने आ रहा हूँ। तो कल्पना शब्द का क्या अर्थ होता है? अनुमान करना, अनुमान करना। और साधना शब्द का अर्थ होता है उपासना। सिहर कर यानी भय से कांप कर, भय से कांपना। ठीक है, तो देखिए इसमें कवि का मुख्य उद्देश्य यही है कि वो लोगों को कर्म के प्रति जागरूक करे, उन्हें कर्तव्यशील बनाए, प्रबुद्ध बनाए, जागरूक बनाए। और आज तक जो लोग कल्पना की दुनिया में खोए हुए हैं, हवाई महल बनाते रहे हैं, ये जो पंक्ति है हमारी आगे की दो पंक्तियां, पहली दो पंक्तियां की, कल्पना में आज तक उड़ते रहे तुम, साधना से सिहर कर मुड़ते रहे हो तुम। तो इसमें कह रहे हैं कि आज तक जो लोग कल्पना की दुनिया में खोए हुए हैं, हवाई महल बना रहे हैं, सदा भावनाओं में बहते रहे हैं और साथ ही साथ कार्य और साधना से डरकर पीछे हटते रहे हैं, कवि अब उन्हें कोरी कल्पना नहीं करने देगा, उन्हें कल्पनाओं में खोने नहीं देगा। आगे क्या बताते हैं आगे की दो पंक्तियों में, अब तुम्हें आकाश में उड़ने न दूंगा, आज धरती पर बसाने आ रहा हूँ। यहाँ आकाश में उड़ने का मतलब है कोरी कल्पनाएं करना, झूठी झूठी कल्पनाएं करते रहना, ऐसे स्वप्न देखना जो कभी भी पूरे नहीं होंगे। ठीक है, जिसे हम लोग एक तरीके से डे ड्रीमिंग कहते हैं, खुली आंखों से स्वप्न देखना जो कभी भी पूरे नहीं होंगे। तो कवि वही कह रहे हैं कि अब मैं तुम्हें जो है आकाश में उड़ने नहीं दूंगा, तुम्हें पृथ्वी पर बसाने आ रहा हूँ, यानी कि तुम्हें सच्चाई के संग तुम्हारा नाता जोड़ने आ रहा हूँ। कल्पना से हटाकर तुम्हें वास्तविकता की दुनिया में लाने का चेष्टा कर रहा है। ठीक है, कवि जो है वो लोगों को कल्पना की दुनिया से हटाकर वास्तविक जीवन जगत में लाने का प्रयास कर रहे हैं, इसीलिए कह रहे हैं कि आज धरती पर बसाने आ रहा हूँ, यानी कि कल्पना से हटकर वास्तविक जीवन से परिचय कराना चाहता है। ठीक है, आगे की पंक्तियों में देखते हैं।
देखिए, सुख नहीं यह नींद में सपने सजोना, दुख नहीं यह शीश पर गुरु भार ढोना। फूल तुम जिसको समझते थे अभी तक, फूल मैं उसको बनाने आ रहा हूँ। तो यहाँ पर सजोना, सजोना जो शब्द है उसका अर्थ है सजाना और गुरु शब्द का अर्थ है भारी, शूल शब्द का अर्थ है कांटा। तो कवि कहते हैं जो लोग अचेतनता की स्थिति में पहुंच चुके हैं और क्या कह रहे हैं कि अब तक हम लोग अचेतन स्थिति में नींद में मीठे ख्वाब बुनते रहे हैं। इन दो पंक्तियों में देखिए, सुख नहीं यह नींद में सपने सजोना, दुख नहीं यह शीश पर गुरु भार ढोना। तो जो लोग अभी तक अचेतन स्थिति में रहे हैं, नींद में मीठे मीठे ख्वाब बनते बुनते रहे हैं, लेकिन वास्तव में ना तो सच है और ना ही वास्तविक सुख है। इस तरह जो कल्पना हम कह रहे हैं ना तो वो सच है और ना ही उसमें किसी भी प्रकार का सुख है। साथ ही साथ जो दूसरी पंक्ति में कहा गया है कि दुख नहीं यह शीश पर गुरु भार ढोना। तो अब तक हम क्या कर रहे हैं, श्रम और मेहनत को दुख का पर्याय समझते हैं और इसी कारण श्रम और मेहनत करने से दूर भागते रहे हैं। लेकिन वास्तव में श्रम और मेहनत करना दुख नहीं होता है, कष्ट नहीं होता है। तो जब तक हम इनको दुख समझते रहेंगे तब तक हम कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकते हैं। इसीलिए कवि अंतिम पंक्तियों में कहते हैं कि शूल तुम जिसको समझते थे अभी तक, फूल मैं उसको बनाने आ रहा हूँ। कि जिसको तुम अभी तक कष्ट समझते रहे हो, परेशानी समझते रहे हो, उसे मैं अपनी कविता के चमत्कार से, कविता के माध्यम से सुख में तब्दील यानी कि सुख में बदल दूंगा। वास्तव में क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि जिसे तुम वास्तविक सुख समझ रहे हो, नींद के सलोने सपने में खोए हुए हो, वो तो वास्तविक न सुख है ना उसमें सच्चाई है। और जिस मेहनत और श्रम को तुम दुख समझते रहे हो वो वास्तविकता में दुख तो है नहीं। इसीलिए अब मैं अपनी कविता के माध्यम से तुम्हारा जो दुख है उसे सुख में तब्दील करने आ रहा हूँ। आगे की पंक्तियों में देखते हैं। देख कर मझधार को घबरा न जाना, हाथ में हाथ ले पतवार को घबरा न जाना। मैं किनारे पर तुम्हें थकने न दूंगा, पार मैं तुमको लगाने आ रहा हूँ। तो इसमें जो शब्द है मझधार, मझधार शब्द का अर्थ है धारा के मध्य में यानी कि बीच में।
और पतवार का अर्थ है जिसके सहारे नाव इधर उधर घुमाई जाती है, ये तो आपको पता ही है। तो कवि अपनी कविता के माध्यम से लोगों के भीतर क्या कर रहे हैं, शक्ति का संचार कर रहे हैं और बता रहे हैं कि हमारा जो जीवन है वो संघर्षों से परिपूर्ण है। परिपूर्ण का मतलब भरा हुआ है, अतः हमें कभी भी बीच रास्ते में घबराना नहीं चाहिए, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं। इसीलिए कह रहे हैं देखो, देख कर मझधार को घबरा ना जाना, हाथ ले पतवार को घबरा ना जाना। तो जीवन जो है वो संघर्षों से, कष्टों से भरा हुआ है, इसलिए बीच राह में हमें घबराने की जरूरत नहीं है और ना ही जो हमारा पतवार है उसको लेके भागने की जरूरत है। और कवि आगे क्या कहते हैं कि मैं किनारे पर तुम्हें थकने न दूंगा, पार मैं तुमको लगाने आ रहा हूँ। तो कवि कहते हैं कि कवि स्वयं में आस्था रखने की बात कहते हैं। कवि कहते हैं कि खुद पर विश्वास करो और इस बात को स्पष्ट करते हैं कि इस जीवन संघर्ष को पार लगाने का दायित्व तो मेरा है, इसलिए मैं आ रहा हूँ। मैं तुम लोगों को थकने नहीं दूंगा, निराश होने नहीं दूंगा, बल्कि तुम में क्या करता रहूंगा, शक्ति का संचार करता रहूंगा और इसके माध्यम से ही तुम जो है वो अपना जो मार्ग है उसे पूर्ण कर पाओगे, अपनी जो ये नैया है उसे एक पार से दूसरी पार लगा पाओगे। फिर से समझाती हूँ, आप समझने का प्रयास कीजिए। कह रहे हैं कि देख कर मझधार को घबरा ना जाना, हाथ ले पतवार को घबरा ना जाना। कवि कह रहे हैं कि यह जो जीवन है वो संघर्षों से परिपूर्ण है, इसमें बहुत सारी अड़चने हैं, बहुत सारे कष्ट हैं, इसलिए हमें बीच रास्ते में घबराने की जरूरत नहीं है और ना ही हमने जो पतवार पकड़ी है उसे उसे लेकर भागने की जरूरत है। बल्कि कवि कहते हैं कि स्वयं में हमें विश्वास रखना चाहिए, आस्था रखनी चाहिए। मैं जो हूँ वो तुम्हें थकने नहीं दूंगा, बल्कि तुम्हारी जीवन नैया को मैं अवश्य पार लगाऊंगा। आगे देखते हैं। तोड़ दो मन में कसी सब श्रृंखलाएं, तोड़ दो मन में बसी सब संक, बसी संकीर्णताएं, बिंदु बनकर मैं तुम्हें ढलने न दूंगा, सिंधु बनकर तुमको उठाने आ रहा हूँ। तो श्रृंखला शब्द का क्या अर्थ है, कड़ियां। और संकीर्णताओं का अर्थ है ओछापन या क्षुद्रता जिसे हम कहते हैं, छोटापन जिसे कहा जाता है। जब हम कोई छोटा कार्य करते हैं ना, तो उसे क्षुद्रता कहा जाता है। ठीक, सिंधु यानी समुद्र। तो कवि कह रहे हैं कि कवि लोगों के मन कह रहे हैं कि मन में जो बसी आपकी जाति पाति, ऊंच नीच, अमीर गरीब, स्त्री पुरुष, धर्म भेद आदि जो संकीर्णताएं हैं, जो छोटी भावनाएं, क्षुद्रताएं हैं, इसको तोड़ देना चाहिए। और इसको तोड़कर क्या करना चाहिए, मन को सागर के समान विशाल बनाना चाहिए। जैसे सागर में सब पानी समा जाता है, चाहे वो गंगा का पानी निर्मल पानी हो या फिर नाली का पानी हो या फिर छोटे से तालाब का ही पानी क्यों ना हो, उसमें सब समा जाता है। उसी तरीके से हमारे मन को भी जाति पाति, धर्म, ऊंच नीच, भेदभाव आदि से मुक्त कर देना चाहिए, आजाद करना चाहिए। इसको जो हमारे मन है उसको संकीर्ण भावनाओं में बांधकर नहीं रखना चाहिए, बल्कि हमारे मन को सागर के समान, सिंधु के समान क्या करना चाहिए, विशाल बनाना चाहिए। ठीक है, विशाल बनाने की प्रेरणा देते हैं। वह इसके बाद उसी पंक्ति में क्या कह रहे हैं कि बिंदु बनकर मैं तुम्हें ढलने न दूंगा, सिंधु बनकर सिंधु बन तुमको उठाने आ रहा हूँ। तो कवि सागर के समान अपने मन को विशाल बनाने की प्रेरणा देते हुए कहते हैं कि तुम लोगों को बूंद की तरह छोटा और सीमित नहीं होने दूंगा, बिंदु बनकर मैं तुम्हें ढलने ना दूंगा, यानी बूंद के समान मैं तुमको छोटा और सीमित नहीं होने दूंगा, बल्कि सिंधु के समान, सागर के समान तुमको विस्तृत और बड़ा बना दूंगा, ताकि उसमें सभी चीजें समाहित हो सकें। आगे की पंक्तियां देखते हैं। तुम उठो धरती उठे नवसिर उठाएं, तुम चलो गति में नई गति झंझनाए, विपत होकर मैं तुम्हें मुड़ने न दूंगा, प्रगति के पथ पर बढ़ने बढ़ाने आ रहा हूं। तो इसके अंदर देखिए कवि क्या कह रहे हैं कि तुम उठो, जागृत कर रहे हैं, लोगों के अंदर नवीन विश्वास, नवीन चेतना भर रहे हैं, एकदम साहस से परिपूर्ण कर दे रहे हैं और कह रहे हैं कि जो भारतीय सुप्त हैं, सोए हुए हैं, नींद की अवस्था में है, कोरी कल्पनाएं कर रहे हैं, आलस की अवस्था में बैठे हुए हैं, एकदम ही अकर्मण्य है, ऐसे लोगों को वो जगाने का प्रयास कर रहे हैं। वैसे भारतीयों को वो जगा कर क्या कर रहे हैं, उन्हें कल्पना लोक से बाहर निकाल कर जीवन के मार्ग पर आगे ले जाने की बात कर रहे हैं। इसीलिए कह रहे हैं कि तुम उठो, धरती उठे, नभ सिर उठाए, तुम चलो गति में नई गति झंझनाए। तो जो लोग कल्पना में सोए हुए हैं उनको कल्पना लोक से बाहर निकालकर जीवन के मार्ग पर ले जाने की बात कही जा रही है। वो लोगों के भीतर क्या कर रहे हैं, गति भरना चाहते हैं। इसीलिए कह रहे हैं ना कि तुम चलो गति में नई गति झंझनाए, लोगों के अंदर गति भरना चाहते हैं। गति भरने का मतलब क्या है, जीवंतता भरना, नवीनता लाना, संकीर्णताओं से मुक्त कर देना, कोरी कल्पनाओं से मुक्त कर देना, लोगों के अंदर से आलस को भगा देना और कुछ नया देश के लिए कुछ अच्छा करने के लिए प्रेरित करना। तो वे लोगों के अंदर गति भरना चाहते हैं और उनके अंदर जो तमाम संकीर्णताएं हैं, छोटापन है, उसको त्याग कर केवल विकास और प्रगति की बात सोच सके, उसी राह पर आगे बढ़ सके, इसकी बात कह रहे हैं। जो अंतिम पंक्ति में कह रहे हैं ना कि प्रगति के पथ पर बढ़ाने आ रहा हूँ, तो वे कह रहे हैं कि लोगों के भीतर जो तमाम संकीर्णताएं हैं उसको त्याग कर लोगों को प्रगति और विकास के मार्ग पर आगे बढ़ना चाहिए, उसी मार्ग पर कार्य करना चाहिए जिससे हमारा देश जो है वो संपन्न बढ़ बन सके और आगे की ओर बढ़ सके। ठीक है, तो ये कविता जो है वो सोहनलाल द्विवेदी जी की एक बहुत ही प्रेरणादायी कविता है जिसमें वो लोगों को उनके आलस्य, उनके भीतर की जो क्षुद्रता है, जाति पात है, लिंग भेद है, धर्म संबंधी संकीर्णताएं हैं, कोरी कल्पना है, उससे मुक्त होकर जीवन की सच्चाई को देखने को कह रहे हैं। साथ ही साथ प्रगति के पथ पर निरंतर आगे बढ़ने की बात कर रहे हैं, मेहनत करने की बात कह रहे हैं ताकि हमारा देश भी विकसित हो सके। आशा है आपको यह कविता समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी और इस कविता की व्याख्या से अवश्य ही आपको कोई ना कोई फायदा होगा। इसके बाद वाली वीडियो में हम लोग इसी पाठ के प्रश्न उत्तर को देखेंगे, तो आप इस चैनल से जुड़े रहें, इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।